Hello friends, welcome to my channel D S Gyan Drishti. आज का जो मेरा वीडियो है वो सामान्य विज्ञान से संबंधित सौ वी वी आई वस्तुनिष्ठ प्रश्नों के ऊपर आधारित है, जो आगामी जितने भी प्रतियोगी परीक्षाएं हैं उसके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो इस वीडियो को आप अंत तक देखिएगा और साथ ही यदि आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को दबा दें, जिससे जो भी वीडियो बनाऊँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। क्योंकि इस चैनल के माध्यम से मैं रोज़ाना दो वीडियो अपलोड करता हूं जो बहुत ही ज्ञानवर्धक होते हैं, जो आपकी कोई भी प्रतियोगी परीक्षा हो उसमें आपकी ये काफ़ी मदद करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को, जिसका नाम है सामान्य विज्ञान से संबंधित सौ वी वी आई वस्तुनिष्ठ प्रश्न और उनके आंसर। तो पहला प्रश्न है कि विद्युत परिपथ में विद्युत धारा को मापने के लिए क्या उपयोग होता है। विद्युत परिपथ में विद्युत धारा मापने के लिए क्या उपयोग होता है? ऑप्शन है A ohm, B volt, C watt या डी एम्पियर। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन डी हो जाएगा। किसी भी विद्युत परिपथ में विद्युत धारा को मापने के लिए एम्पियर का उपयोग होता है। प्रश्न संख्या दो है कि मानव का उद्भव स्थान है। मानव का उद्भव स्थान है। ऑप्शन है ए भारत, बी चीन, सी अमेरिका, डी अफ्रीका। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन डी हो जाएगा, अफ्रीका। प्रश्न संख्या तीन है, निम्नलिखित में कौन लैंगिक जनन संचारित रोग है? निम्नलिखित में कौन लैंगिक जनन संचारित रोग है? ऑप्शन है ए आंत्रज्वर, बी सुजाक, सी एड्स और डी बी और सी। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन डी हो जाएगा, बी और सी लैंगिक जनन संचारित रोग हैं। प्रश्न संख्या चार है, मानव गुर्दे का आकार होता है। मानव गुर्दे का आकार होता है। ऑप्शन है ए गोलाकार, बी आयताकार, सी सेम के बीच का आकार का और डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन सी हो जाएगा, सेम के बीच के आकार का। प्रश्न संख्या पाँच है, किशोरावस्था में होने वाले शारीरिक परिवर्तन का कारण है। किशोरावस्था में होने वाले शारीरिक परिवर्तन का कारण है। ऑप्शन है A testosterone, B oestrogen, C thyroxine और डी ए और बी दोनों।
तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन डी हो जाएगा, ए और बी दोनों, अर्थात टेस्टोस्टेरोन और एस्ट्रोजन। मतलब ये दोनों हार्मोन है, एक नर हार्मोन है और एक मादा हार्मोन है, जिसमें टेस्टोरेस टेस्टोस्टेरोन नर हार्मोन है और एस्ट्रोजन मादा हार्मोन है। प्रश्न संख्या छः है, यौन परिपक्वता की अवधि को कहते हैं। यौन परिपक्वता की अवधि को कहते हैं। ऑप्शन है किशोरावस्था, बी यौनारंभ, सी वृद्धि और डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन बी हो जाएगा, यौवन आरंभ या प्यूबर्टी कहते हैं। प्रश्न संख्या सात है, ओजोन परत का ह्रास मुख्यतः किसके द्वारा होता है? मतलब ओजोन परत का जो क्षय या नाश हो रहा है उसका मुख्य कारण क्या है? ऑप्शन है ए प्रदूषण, बी पीड़क नाश, सी सी एफ सी यानी क्लोरोफ्लोरोकार्बन और डी मीथेन। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन सी हो जाएगा, सी एफ सी अर्थात क्लोरोफ्लोरोकार्बन। प्रश्न संख्या आठ है, तालाब किस प्रकार का पारिस्थितिकी तंत्र है? तालाब किस प्रकार का पारिस्थितिकी तंत्र है? ऑप्शन है ए कृत्रिम, बी प्राकृतिक, सी अजैव या डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो आंसर होगा वो ऑप्शन बी हो जाएगा, प्राकृतिक। प्रश्न संख्या नौ है, निम्नलिखित में कौन पारिस्थितिकी तंत्र में अधिकतम संख्या में मौजूद हैं? ऑप्शन है ए उत्पादक, बी शाकभक्षी, सी मांसभक्षी या डी इनमें सभी। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन ई हो जाएगा, <clears throat> उत्पादक। प्रश्न संख्या <clears throat> दस है, सर्वभक्षी जीवों की उत्पत्ति के पहले पृथ्वी पर निम्नलिखित में क्या नहीं था? ऑप्शन है A carbon dioxide, B carbon monoxide, C oxygen या डी इनमें से सभी। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन सी हो जाएगा, ऑक्सीजन। प्रश्न संख्या ग्यारह है, भारत में उत्पादित प्रत्यावर्ती विद्युत धारा की आवृत्ति है। ऑप्शन है ए सत्तर हर्ट्ज, बी पचास हर्ट्ज, सी साठ हर्ट्ज या डी अस्सी हर्ट्ज। तो यह इम्पोर्टेंट प्रश्न है और इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन बी हो जाएगा, भारत में उत्पादित प्रत्यावर्ती विद्युत धारा की आवृत्ति है पचास हर्ट्ज।
प्रश्न संख्या बारह है, नरौरा नाभिकीय विद्युत संयंत्र किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन है A Rajasthan, B Gujarat, C Maharashtra या डी उत्तर प्रदेश। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन डी हो जाएगा, उत्तर प्रदेश में स्थित है और उत्तर प्रदेश का जो बुलंदशहर है उसी में ये स्थित है नरौरा नाभिकीय विद्युत संयंत्र। प्रश्न संख्या तेरह है, स्पेक्ट्रम प्राप्त करने के लिए किसका उपयोग होता है? स्पेक्ट्रम प्राप्त करने के लिए किसका उपयोग होता है? ऑप्शन है ए प्रिज्म, बी दर्पण, सी लेंस या डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन ए होगा, स्पेक्ट्रम प्राप्त करने के लिए प्रिज्म का उपयोग किया जाता है। प्रश्न संख्या चौदह है, नेत्र द्वारा किसी वस्तु का कैसा प्रतिबिंब बनता है? नेत्र द्वारा किसी वस्तु का कैसा प्रतिबिंब बनता है? ऑप्शन है ए वास्तविक और उल्टा, बी काल्पनिक और सीधा, सी दोनों और डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा, वास्तविक और उल्टा। बढ़ते हैं अगला प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या पंद्रह है, निम्नलिखित में कौन विद्युत शक्ति को निरूपित नहीं करता है? ऑप्शन है वी आई, ऑप्शन बी है V square I R, option C है आई स्क्वायर are और ऑप्शन डी है I R square. तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन डी हो जाएगा, I R square विद्युत शक्ति को निरूपित नहीं करता है। प्रश्न संख्या सोलह है, फोटोग्राफिक कैमरा का अभिदृश्यक होता है। फोटोग्राफिक कैमरा का अभिदृश्यक होता है। ऑप्शन है ए अवतल दर्पण, बी अवतल लेंस, सी उत्तल लेंस या डी उत्तल दर्पण। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन सी हो जाएगा, उत्तल लेंस। प्रश्न संख्या सत्रह है, किसी शब्दकोश में पाए गए छोटे अक्षरों को पढ़ते समय आप निम्न में से कौन सा लेंस पसंद करेंगे? ऑप्शन है ए उत्तल दर्पण, बी अवतल लेंस, सी उत्तल लेंस या डी उत्तल दर्पण। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन सी हो जाएगा, उत्तल लेंस। प्रश्न संख्या अठारह है, निम्नलिखित में कौन सा मात्रक वाट डब्ल्यू के बराबर होता है? ऑप्शन है जूल प्रति सेकेंड, ऑप्शन बी है जूल प्रति सेकेंड स्क्वायर, ऑप्शन सी है जूल इनवर्स सेकेंड इनवर्स और ऑप्शन डी है joule square joule minus two second minus two. तो इसका जो आंसर होगा वो जूल प्रति सेकेंड होगा, यानी ऑप्शन ए।
प्रश्न संख्या उन्नीस से विद्युत हीटर के तार की कुंडली बनी होती है। विद्युत जो हीटर होता है उसके तार की कुंडली बनी होती है। ऑप्शन है ए तांबा की, बी जस्ता की, सी टंगस्टन की या डी नाइक्रोम की। तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो ऑप्शन डी हो जाएगा, नाइक्रोम की बनी होती है। प्रश्न संख्या बीस है, किसी विद्युत परिपथ का वह गुण जो विद्युत ऊर्जा को ऊष्मा में बदल देता है। ऑप्शन है ए प्रतिरोध, बी वोल्ट, सी विभव या डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा, प्रतिरोध। प्रश्न संख्या इक्कीस है, तरंग दैर्ध्य को सामान्यतः व्यक्त किया जाता है। तरंग दैर्ध्य को सामान्यतः व्यक्त किया जाता है। ऑप्शन है ए मीटर में, बी हर्ट्ज में, सी मीटर प्रति सेकंड में या डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन बी होगा, हर्ट्ज में। लेकिन तरंग दैर्ध्य का जो सही मात्रक होता है वो मीटर होता है, अर्थात दोनों हो जाएगा इसका आंसर। लेकिन यहाँ पर प्रश्न पूछ रहा है कि तरंग दैर्ध्य को सामान्यतः किस में व्यक्त किया जाता है, तो वो होगा हर्ट्ज, लेकिन तरंग दैर्ध्य का सही मात्रक होता है मीटर। प्रश्न संख्या बाईस है, निम्न में कौन अनवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत है? ऑप्शन है ए कोयला, बी पवन, सी सौर्य और डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर होगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा, कोयला अनवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत है। प्रश्न संख्या तेईस है, अमलगम एक मिश्र धातु है जिसमें एक धातु हमेशा रहता है, वह है। ऑप्शन है A copper, B silver, C पारा या डी सोना। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन सी हो जाएगा, पारा। प्रश्न संख्या चौबीस है, निम्न में से कौन सा पदार्थ ऑक्सीजन से संयोग करके संयोग नहीं करता है? निम्न में से कौन सा पदार्थ ऑक्सीजन से संयोग नहीं करता है? ऑप्शन है ए तांबा, बी गोल्ड, सी जिंक या डी पोटेशियम। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन बी हो जाएगा, गोल्ड ऑक्सीजन से संयोग नहीं करता है। प्रश्न संख्या पच्चीस है, कौन विद्युत का सर्वोत्तम चालक है? कौन विद्युत का सर्वोत्तम चालक है? ऑप्शन है A copper, B silver, C aluminium या डी फेरस या लोहा। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन बी हो जाएगा, अर्जेंटेनम अर्थात सिल्वर, जिसको हम लोग चांदी भी कहते हैं हिंदी में। प्रश्न संख्या छब्बीस है, बॉक्साइट निम्नलिखित में किस धातु का मुख्य अयस्क है? ऑप्शन है ए लोहा, बी कैल्शियम, सी सोडियम या डी एल्युमिनियम। तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो ऑप्शन डी हो जाएगा, एल्युमिनियम का मुख्य अयस्क बॉक्साइट है।
प्रश्न संख्या सत्ताईस है, निम्नलिखित में कौन उपधातु है? निम्नांकित में कौन उपधातु है? ऑप्शन है A ferrous, B copper, C nickel या डी एंटीमनी। तो फ्रेंड इस इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन डी हो जाएगा, एंटीमनी उपधातु है। प्रश्न संख्या अट्ठाईस है, शुद्ध सोना को व्यक्त किया जाता है, मतलब शुद्ध सोना होता है उसका कितना कैरेट मान होता है? ऑप्शन है ए बाईस कैरेट, ऑप्शन बी है चौबीस कैरेट, ऑप्शन सी है बीस कैरेट और ऑप्शन डी है बारह कैरेट। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन बी हो जाएगा, शुद्ध सोना का जो शुद्ध सोना का मापक होता है वो चौबीस कैरेट होता है। अगला है प्रश्न संख्या उनतीस, पीतल है, पीतल है। ऑप्शन है ए धातु, बी अधातु, सी मिश्र धातु या डी उपधातु। तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो ऑप्शन सी हो जाएगा, पीतल मिश्र धातु है। प्रश्न संख्या तीस है, निम्नलिखित में से किसे चाकू से काटा जा सकता है? ऑप्शन है A lithium, B calcium, C copper या डी आयरन। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा, लिथियम। प्रश्न संख्या इकतीस है, निम्नलिखित में कौन आयनिक यौगिक है? निम्नलिखित में कौन आयनिक यौगिक है? ऑप्शन है A methane, B carbon dioxide, C calcium chloride या डी अमोनिया। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन सी हो जाएगा, कैल्शियम क्लोराइड। प्रश्न संख्या बत्तीस है, निम्न में कौन अधातु है? निम्न में कौन अधातु है? ऑप्शन है ए लोहा, बी कार्बन, सी एल्युमिनियम या डी गोल्ड सोना। तो इसका जो सही जवाब होगा आप सभी को मालूम ही होगा, ऑप्शन बी हो जाएगा, अर्थात कार्बन अधातु है। प्रश्न संख्या तैंतीस है, उच्च विद्युत धनात्मकता के कारण धातु के परमाणु बनाते हैं। ऑप्शन है ए धनायन, बी ऋणायन, सी उदासीन आयन या डी सहसंयोजक बंधन। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा, धन आयन। प्रश्न संख्या चौंतीस है, धातु के ऑक्साइड सामान्यतः होते हैं। धातु जो है उसके ऑक्साइड सामान्यतः होते हैं। ऑप्शन है ए अम्लीय, बी क्षारकीय, सी उभयधर्मी या डी उदासीन। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा, धातु के ऑक्साइड जो होते हैं वो अम्लीय होते हैं।
प्रश्न संख्या पैंतीस है, अयस्क से चुंबकीय अशुद्धियों को दूर करने के लिए जो विधि प्रयुक्त की जाती है वह है। ऑप्शन है ए हाथ से चुनने की विधि, बी गुरुत्वीय पृथक्करण विधि, सी फेन उत्प्लावन विधि या डी चुंबकीय पृथक्करण विधि। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन सी हो जाएगा। ऑप्शन सी नहीं होगा, इसका ऑप्शन होगा चुंबकीय पृथक्करण विधि। प्रश्न संख्या छत्तीस है, सल्फाइड अयस्कों का सांद्रण किया जाता है। सल्फाइड अयस्कों का सांद्रण किया जाता है। ऑप्शन है ए हाथ से चुनकर, बी निक्षालन द्वारा, सी फेन उत्प्लावन द्वारा और डी निस्तापन द्वारा। तो इस प्रश्न का जो सही आंसर होगा ऑप्शन सी हो जाएगा, फेन उत्प्लावन विधि द्वारा। प्रश्न संख्या सैंतीस है, निम्नलिखित में कौन एल्युमिनियम का मिश्र धातु है? निम्नलिखित में कौन एल्युमिनियम का मिश्र धातु है? ऑप्शन है A magnesium, option B German silver, C पीतल या डी कांसा। तो इसका जो सही आंसर होगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा, मैग्नेलियम। प्रश्न संख्या अड़तीस है, कॉपर का निष्कर्षण मुख्यतः किस अयस्क से किया जाता है? ऑप्शन है A copper glance, option B है कॉपर पाइराइट्स, ऑप्शन सी है क्यूपराइट और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन बी हो जाएगा, कॉपर पाइराइट, जिसका रासायनिक सूत्र C U F E S two होता है। प्रश्न संख्या उनतालीस है, किसी अधातु के परमाणु के बाह्यतम शेल में इलेक्ट्रॉनों की संख्या होती है। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है दो हज़ार चौबीस के बोर्ड परीक्षार्थियों के लिए। किसी अधातु के परमाणु में बाह्यतम शेल में इलेक्ट्रॉनों की संख्या होती है। ऑप्शन है ए एक, दो, तीन या चार, ऑप्शन बी है दो, तीन, चार या पाँच, ऑप्शन सी है चार, पाँच, छः, सात या आठ और ऑप्शन डी है चार, पाँच, एक या दो। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन सी हो जाएगा, चार, पाँच, छः या छः, सात या आठ। प्रश्न संख्या चालीस है, साधारण गंधक किस आणविक रूप में पाया जाता है? साधारण गंधक किस आणविक रूप में पाया जाता है? ऑप्शन है A S, B S three, C S eight और ऑप्शन डी है एस फोर। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन सी हो जाएगा, एस एट रूप एस एट के रूप में पाया जाता है सल्फर।
प्रश्न संख्या इकतालीस है, फास्फोरस का आणविक सूत्र होता है। फास्फोरस का आणविक सूत्र होता है। ऑप्शन है A P, B P two, C P eight और डी पी फोर। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन डी हो जाएगा, पी फोर। प्रश्न संख्या बयालीस है, सोना निम्न में से किस द्रव में घुल जाता है? सोना निम्न में से किस द्रव में घुल जाता है? ऑप्शन है ए अम्लराज में, जिसको एक्वा रेजिया भी कहते हैं, बी सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल में, सी सांद्र नाइट्रिक अम्ल में या डी इनमें से सभी में। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा, अम्लराज में। प्रश्न संख्या तैंतालीस है, कौन सा अधातु कमरे के ताप पर द्रव होता है? कौन सा अधातु कमरे के ताप पर द्रव होता है? ऑप्शन है ए ब्रोमीन, बी पारा, सी तांबा और डी एल्युमिनियम। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा, ब्रोमीन। प्रश्न संख्या चौवालीस है, सीसा और टीन की मिश्र धातु को कहते हैं। सीसा और टीन के मिश्र धातु को कहते हैं। ऑप्शन है A solder, B steel, C gun metal या डी उपधातु। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा, सोल्डर। प्रश्न संख्या पैंतालीस है, निम्न में से कौन अधिक अभिक्रियाशील है? निम्न में से कौन अधिक अभिक्रियाशील है? ऑप्शन है ए कॉपर, बी पारा, सी चांदी या डी गोल्ड या सोना। तो इस प्रश्न का जो सही आंसर होगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा, इन सभी धातुओं में कॉपर सबसे अधिक क्रियाशील है। प्रश्न संख्या छियालीस है, निम्नलिखित में कौन अतिज्वलनशील है? निम्नलिखित में कौन अतिज्वलनशील है? ऑप्शन है ए लाल फास्फोरस, बी श्वेत फास्फोरस, सी साधारण गंधक और डी प्लास्टिक गंधक। तो इसका सही जवाब ऑप्शन बी हो जाएगा, श्वेत फास्फोरस। प्रश्न संख्या सैंतालीस है, विद्युत अपघटनी परिष्करण में अशुद्ध धातु को बनाया जाता है। ऑप्शन है A anode, B cathode, C अपघट्य या डी इनमें सभी। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा, एनोड बनाया जाता है। प्रश्न संख्या अड़तालीस है, निम्नलिखित में कौन सबसे अधिक अभिक्रियाशील है? मतलब निम्न जो धातुएं दी गई हैं उनमें सबसे अधिक कौन अभिक्रियाशील है? ऑप्शन है A magnesium, B calcium, C sodium या डी पोटेशियम।
तो इसका जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन सी हो जाएगा, सोडियम। प्रश्न संख्या उनचास है, वल्कनीकरण की प्रक्रिया में प्राकृतिक रबर के साथ निम्नलिखित में से क्या मिलाया जाता है? ऑप्शन है ए साधारण गंधक, बी एकांताक्ष गंधक, सी अष्टफलकी गंधक या डी श्वेत फास्फोरस। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा, साधारण गंधक। प्रश्न संख्या पचास है, एक ग्राम सोना से कितना लंबा तार बनाया जा सकता है? एक ग्राम सोना से कितना लंबा तार बनाया जा सकता है? ऑप्शन है एक किलोमीटर, ऑप्शन बी है दो किलोमीटर, ऑप्शन सी है तीन किलोमीटर और ऑप्शन डी है चार किलोमीटर। तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो ऑप्शन बी हो जाएगा, दो किलोमीटर। प्रश्न संख्या इकतालीस है, कमरे के ताप पर मरकरी धातु किस अवस्था में पाई जाती है? कमरे के ताप पर मरकरी धातु किस अवस्था में पाई जाती है? ऑप्शन है ए ठोस, बी द्रव, सी गैस या डी कोई भी। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन बी हो जाएगा, द्रव। प्रश्न संख्या बावन है, व्यावसायिक स्तर पर एल्युमिनियम धातु का निष्कर्षण किस अयस्क से किया जाता है? ऑप्शन है A cryolite, B bauxite, C corundum और डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन बी हो जाएगा, बॉक्साइट। प्रश्न संख्या तिरपन है, लोहे के निष्कर्षण में चूना पत्थर कैल्शियम सिलिकेट एक यौगिक बनाता है, यह यौगिक कहलाता है। ऑप्शन है ए भर्जन या जारन, बी प्रगलन, सी द्रावक और डी धातुमल। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन डी हो जाएगा, धातुमल। प्रश्न संख्या चौवन है, किसी तत्व के गुण धर्म का दो या दो से अधिक भिन्न रूपों में प्रस्तुतिकरण तत्व की क्या कहलाती है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। ऑप्शन है ए अपरूपता, बी समवायता, सी समरूपता या डी उभयधर्मीयता। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा, अपरूपता। प्रश्न संख्या पचपन है, धातुओं की प्रकृति होती है। धातुओं की प्रकृति होती है। ऑप्शन है ए विद्युत धनात्मक, बी विद्युत ऋणात्मक, सी उदासीन, डी कोई नहीं।
तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा, विद्युत धनात्मक होती है धातुओं की प्रकृति। प्रश्न संख्या छप्पन है, लोहा एवं इस्पात को जंग से सुरक्षित रखने के लिए उन पर किस धातु की पतली परत चढ़ाई जाती है? ये भी इम्पोर्टेंट प्रश्न है। ऑप्शन है ए तांबा, बी चांदी, सी सोना या डी जस्ता या जिंक। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन डी हो जाएगा, जिंक। प्रश्न संख्या संतावन है, किस रासायनिक यौगिक को गर्म करने पर प्लास्टर ऑफ पेरिस प्राप्त किया जा सकता है? ऑप्शन है ए विरंजक चूर्ण, बी जिप्सम, सी चूना पत्थर, डी कच्चा चूना। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन बी हो जाएगा, जिप्सम को गर्म करने पर प्लास्टर ऑफ पेरिस प्राप्त किया जा सकता है। प्रश्न संख्या अंठावन है, एक्वारजी अर्थात अम्लराज में किस अनुपात में सांद्र हाइड्रोक्लोरिक एवं सांद्र नाइट्रिक अम्ल का ताज़ा मिश्रण होता है? ऑप्शन है ए तीन अनुपात दो, ऑप्शन बी दो अनुपात तीन, ऑप्शन सी तीन अनुपात एक और ऑप्शन डी एक अनुपात तीन। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन डी हो जाएगा, एक अनुपात तीन। प्रश्न संख्या उनसठ है, अपने शुद्ध रूप में धातु की सतह होती है। ऑप्शन है ए चमकदार, बी खुरदुरा, सी काला या डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा, चमकदार। प्रश्न संख्या साठ है, धातु का पतले तार के रूप में खींचने की क्षमता को क्या कहते हैं? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। ऑप्शन है ए आघात वर्ध्यता, बी तन्यता, सी लचीलापन या डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन बी हो जाएगा, तन्यता कहते हैं। प्रश्न संख्या इकसठ है, कुछ धातु को पीटकर पतली चादर बनाया जा सकता है, इस गुणधर्म को क्या कहते हैं? ऑप्शन है ए तन्यता, बी आघातवर्ध्यता, सी दोनों या डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन बी हो जाएगा, आघातवर्ध्यता। प्रश्न संख्या बासठ है, जो धातुएं कठोर सतह से टकराने पर आवाज़ उत्पन्न करती है उन्हें क्या कहते हैं? ऑप्शन है ए तन्यता, बी ध्वनिक, सी आघातवर्ध्यता या डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन बी हो जाएगा, ध्वनिक।
प्रश्न संख्या तिरसठ है, सबसे अधिक तन्य धातु कौन है? सबसे अधिक तन्य धातु कौन है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। ऑप्शन है ए चांदी, बी तांबा, सी एल्युमिनियम, डी सोना। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन डी हो जाएगा, सोना सबसे अधिक तन्य धातु है और एक ग्राम सोना में लगभग दो किलोमीटर लंबी तार बनाई जा सकती है। प्रश्न संख्या चौंसठ है, इनमें से कौन अधातु होते हुए भी चमकीला होता है? ऑप्शन है A carbon, B bromine, C iodine और डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन सी हो जाएगा, आयोडीन। प्रश्न संख्या पैंसठ है, सबसे कठोर प्राकृतिक पदार्थ कौन है? सबसे कठोर प्राकृतिक पदार्थ कौन है? ऑप्शन है ए लिथियम, बी हीरा, सी सोडियम और डी पोटेशियम। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन बी हो जाएगा, हीरा। प्रश्न संख्या छाछठ है, निम्नलिखित में किस धातु को किरोसिन में डुबाकर रखते हैं? निम्नलिखित में किस धातु को किरोसिन में डुबाकर रखते हैं? ऑप्शन है A magnesium, B sodium, C mercury या डी टंगस्टन। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन बी हो जाएगा, सोडियम धातु को। प्रश्न संख्या सड़सठ है, निम्नलिखित में किस धातु पर वायु का प्रभाव नहीं पड़ता है? निम्नलिखित में किस धातु पर वायु का प्रभाव नहीं पड़ता है? ऑप्शन है ए सोना, बी सोडियम, सी लोहा और डी तांबा। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए सोना। प्रश्न संख्या अड़सठ है, निम्नलिखित में कौन विद्युत का सुचालक है? निम्नलिखित में कौन विद्युत का सुचालक है? ऑप्शन है A sulphur, B plastic, C iodine या डी ग्रेफाइट। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन डी हो जाएगा, ग्रेफाइट। प्रश्न संख्या उनहत्तर है, निम्नलिखित में कौन सा लवण समुद्री जल में पाया जाता है? निम्नलिखित में कौन सा लवण समुद्री जल में पाया जाता है? ऑप्शन है A sodium chloride, B lithium chloride, C barium sulphate और डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा, सोडियम क्लोराइड। प्रश्न संख्या सत्तर है, निम्नलिखित में कौन हाइड्रोकार्बन है? हाइड्रोकार्बन वे होते हैं जिनका निर्माण कार्बन और हाइड्रोजन के परमाणुओं के मिलने से होता है। ऑप्शन है ए मीथेन, बी चूना पत्थर, सी संगमरमर और डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा, मीथेन।
प्रश्न संख्या इकहत्तर है, रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ कहलाते हैं। ऑप्शन है ए उत्पाद, बी अभिकारक, सी उत्प्रेरक या डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन बी हो जाएगा, अभिकारक कहते हैं, जिसको अभिक्रमक या इंग्लिश में रिएक्टेंट भी कहते हैं। Option B is right answer. प्रश्न संख्या बहत्तर है, रासायनिक अभिक्रियाओं के फलस्वरूप जो नए गुण वाले पदार्थ बनते हैं कहलाते हैं। ऑप्शन है ए अभिकारक, बी प्रतिफल, सी अवकारक या डी ऑक्सीकारक। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन बी हो जाएगा, प्रतिफल या उत्पाद, जिसको इंग्लिश में प्रोडक्ट कहा जाता है। प्रश्न संख्या तिहत्तर है, किसी रासायनिक अभिक्रिया के कारण विलयन से अलग हो जाने वाले ठोस पदार्थ को क्या कहते हैं? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। ऑप्शन है ए अवक्षेप, बी अभिकारक, सी प्रतिफल और डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा, अवक्षेप। और इस प्रक्रिया को, इस रासायनिक अभिक्रिया को हम लोग अवक्षेपण अभिक्रिया कहते हैं। प्रश्न संख्या चौहत्तर है, आदमी अर्थात मानव के शरीर में भोजन का पाचन कौन सी अभिक्रिया है? ऑप्शन है ए ऑक्सीकरण, बी अवकारक, सी अवकारक और ऑक्सीकारक और डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा, ऑक्सीकरण। प्रश्न संख्या पचहत्तर है कि जब किसी पदार्थ का ऑक्सीकरण होता है उसे निम्नलिखित में क्या कहते हैं? जब किसी पदार्थ का ऑक्सीकरण होता है उसे निम्नलिखित में क्या कहते हैं? ऑप्शन है ए अवकारक और ऑक्सीकारक, बी ऑक्सीकारक, सी अवकारक और डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन, जब किसी पदार्थ का ऑक्सीकरण होता है उसे निम्नलिखित में क्या कहते हैं, तो ये हो जाएगा ऑप्शन इसका सी is right answer, मतलब उसे हम अवकारक कहते हैं। प्रश्न संख्या छिहत्तर है, विद्युत अपघटन के उपयोग में निम्नलिखित में कौन सा पदार्थ का इस्तेमाल होता है? ऑप्शन है ए धातुओं के ऑक्साइड या क्लोराइड से धातु का निष्कर्षण करने में, बी जल से अशुद्धि निकालने में, सी पारद को गर्म करने में या डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर होगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा, धातु के ऑक्साइड या क्लोराइड से धातु के निष्कर्षण करने में।
प्रश्न संख्या सतहत्तर है, किसी पदार्थ का जब अवकरण होता है तो उसे क्या कहा जाता है? किसी पदार्थ का जब अवकरण होता है तो उसे क्या कहा जाता है? ऑप्शन है ए अवकारक, बी कारक, सी ऑक्सीकारक या डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन सी हो जाएगा, ऑक्सीकारक कहा जाता है। प्रश्न संख्या अठहत्तर है कि जब कोई पदार्थ ऑक्सीजन में जलता है तो उस क्रिया को क्या कहते हैं? जब कोई पदार्थ ऑक्सीजन में जलता है तो उस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? ऑप्शन है ए दहन, बी रासायनिक अभिक्रिया, सी मंदन या डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन ई हो जाएगा, दहन। प्रश्न संख्या उनासी है, पेट्रोलियम गैस किसका मिश्रण है? पेट्रोलियम गैस किसका मिश्रण है? ऑप्शन है ए मीथेन और हाइड्रोजन, बी ब्यूटेन प्रोपेन और एथेन, सी हाइड्रोजन और ब्यूटेन और डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन बी हो जाएगा, ब्यूटेन प्रोपेन और एथेन का। प्रश्न संख्या अस्सी है, पेट्रोलियम गैस में मुख्य अवयव कौन सा है? पेट्रोलियम गैस में मुख्य अवयव कौन सा है? ऑप्शन है A methane, B butane, C hydrogen या डी यूरेनियम। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन बी हो जाएगा, ब्यूटेन is right answer. प्रश्न संख्या इक्यासी है, क्लोरीन और हाइड्रोजन के मिश्रण को जब सूर्य के प्रकाश में रखते हैं परस्पर क्रिया करके क्या निर्माण होता है? ऑप्शन है A chlorine, B sulphuric chloride, C hydrogen chloride या डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन सी हो जाएगा, हाइड्रोजन क्लोराइड। प्रश्न संख्या बयासी है, जब कोई पदार्थ खुद से या किसी और पदार्थ से क्रिया करता है फिर अपने से भिन्न वाले एक या उससे अधिक नए पदार्थ का निर्माण करता है तब इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? ऑप्शन है ए रासायनिक अभिक्रिया, बी गैस की उत्पत्ति, सी रासायनिक समीकरण और डी इनमें से कोई नहीं।
तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा, रासायनिक अभिक्रिया। जब कोई पदार्थ खुद से मतलब या दूसरे पदार्थ के परमाणुओं से अभिक्रिया करके एक या एक से अधिक नए गुणों वाले पदार्थ का निर्माण करता है तो उस प्रोसेस को या उस प्रक्रिया को हम लोग रासायनिक अभिक्रिया कहते हैं। प्रश्न संख्या तिरासी है, रासायनिक अभिक्रियाओं की विशेषताएं निम्नलिखित में कौन है? ऑप्शन है ए रंग परिवर्तन, बी ताप में परिवर्तन, सी गैस की उत्पत्ति और डी उपरोक्त सभी। तो इसका जो सही जवाब होगा वो आंसर डी हो जाएगा, उपरोक्त सभी। प्रश्न संख्या चौरासी है, रासायनिक अभिक्रियाओं में जो पदार्थ भाग लेता है उसका संकेत एवं सूत्रों की सहायता से अभिक्रिया का संक्षिप्त निरूपण क्या कहलाता है? ऑप्शन है ए रासायनिक अभिकारक, बी रासायनिक समीकरण, सी उपरोक्त दोनों और डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन बी हो जाएगा, रासायनिक समीकरण। प्रश्न संख्या पचासी है, उस रासायनिक अभिक्रिया को हम क्या कहेंगे जो सदैव साथ साथ होती हैं? <clears throat> Option है ए अपघटन अभिक्रिया, बी अवकारक अभिक्रिया, सी रेडॉक्स अभिक्रिया और डी उभय विस्थापन अभिक्रिया। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन सी हो जाएगा, रेडॉक्स अभिक्रिया कहते हैं जो रासायनिक अभिक्रिया सदैव साथ साथ होती है, यानी ऑक्सीकरण और अवकरण की अभिक्रियाएं दोनों साथ साथ होती हैं इस अभिक्रिया में। प्रश्न संख्या छियासी है, प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया में निम्नलिखित में किसकी उपस्थिति अनिवार्य है? ऑप्शन है ए प्रकाश की, बी अंधकार की, सी किरोसिन की या डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा, प्रकाश की उपस्थिति अनिवार्य है। प्रश्न संख्या सतासी है कि जब कोई पदार्थ अपने ज्वलन ताप से कम ताप पर जल सकता है, क्या कोई पदार्थ अपने ज्वलन ताप से कम ताप पर जल सकता है? ऑप्शन है ए हाँ जल सकता है, ऑप्शन बी नहीं जल सकता है, ऑप्शन सी कुछ नहीं कुछ कहा नहीं जा सकता और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन बी हो जाएगा, नहीं जल सकता है। प्रश्न संख्या अठासी है, मोम किसका मिश्रण है? मोम किसका मिश्रण है? ऑप्शन है ए ठोस हाइड्रोकार्बनों का, बी ऑक्सीजन का, सी नाइट्रोजन का, डी इनमें से कोई नहीं।
तो इसका जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा, ठोस हाइड्रोकार्बनों का। प्रश्न संख्या नवासी है, एटी नाइन, मोमबत्ती के ज्वल जलने में ज्वाला का सबसे बड़ा भाग किस मंडल में होता है तथा उसमें से पीला प्रकाश निकलता है? तो इसका जो सही ऑप्शन है ए केंद्रीय मंडल, बी प्रकाशमान मंडल, सी प्रकाशहीन मंडल और डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा, केंद्रीय मंडल। प्रश्न संख्या नब्बे है, नाइन्टी, कि फोटोग्राफी में प्रयोग होने वाली फिल्म की सतह पर किसका लेप चढ़ा रहता है? ऑप्शन है A silver bromide, B silver chloride, C silver iodide या डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा, सिल्वर ब्रोमाइड। प्रश्न संख्या इक्यानवे है, नाइन्टी वन, प्रयोगशाला में संश्लेषित पहला कार्बनिक यौगिक है। ऑप्शन है A methane, B acetone, C urea या डी एसिटिक अम्ल। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन सी हो जाएगा, यूरिया प्रयोगशाला में संश्लेषित यानी प्रयोगशाला में निर्माण किया जाने वाला पहला यौगिक है, कार्बनिक यौगिक। प्रश्न संख्या बानवे है, प्रथम कार्बनिक यौगिक यूरिया का संश्लेषण किसने किया था? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। ऑप्शन है ए कोल्बे ने, बी वोहलर ने, सी वर्जिलियस ने या डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन बी हो जाएगा, वोहलर ने। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या तिरानवे है, नाइन्टी थ्री, कि जीवन शक्ति के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? जीवन शक्ति के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? ऑप्शन है ए बर्जिलियस ने, ऑप्शन बी है लवोआजे ने, ऑप्शन सी है कोल्बे ने और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा, वर्जिलियस ने जीवन शक्ति सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। प्रश्न संख्या चौरानवे है, कार्बन के दो अपरूप हीरा और ग्रेफाइट के अलावा तीसरा अपरूप का नाम बतावें। ऑप्शन है ए हीरा, B graphite, C fluorine carbon और डी इनमें से सभी सत्य हैं।
तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन सी हो जाएगा, फ्लोरीन कार्बन कार्बन के दो अपरूप के अलावा तीसरा अपरूप है। प्रश्न संख्या पंचानवे है, निम्नलिखित में कौन सा कार्बन यौगिक सबसे अधिक क्रियाशील है? निम्नलिखित में कौन सा कार्बनिक यौगिक सबसे अधिक क्रियाशील है? ऑप्शन है A methane, B ethane, C ethene या डी प्रोपेन। जिसमें मीथेन का रासायनिक सूत्र सी एच फोर, एथेन का रासायनिक सूत्र C two H six, ethene का रासायनिक सूत्र सी टू एच फोर और प्रोपेन का रासायनिक सूत्र सी थ्री एच एट होता है। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन सी हो जाएगा, एथीन is right answer. और एथीन का जो रासायनिक सूत्र होता है सी टू एच फोर और इसमें द्विक सहसंयोजक बंधन अर्थात डबल कोवैलेंट बॉन्ड होता है। आइए चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। और प्रश्न संख्या छियानवे है कि कार्बन के यौगिकों की संख्या लगभग है, मतलब वर्तमान में कार्बन के यौगिकों की संख्या कितनी है लगभग में। ऑप्शन है ए दो मिलियन, ऑप्शन बी तीन मिलियन, ऑप्शन सी चार मिलियन और ऑप्शन डी एक मिलियन है। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन बी हो जाएगा, तीन मिलियन के करीब है कार्बनिक यौगिकों की संख्या वर्तमान में। प्रश्न संख्या संतानवे है, नाइन्टी सेवन, कार्बन ऑक्सीजन में दहन कर कार्बन डाइऑक्साइड और प्रचुर मात्रा में ऊष्मा उत्पन्न करता है, यह किस प्रकार की अभिक्रिया है? ऑप्शन है ए अवकरण, बी ऑक्सीकरण, सी रेडॉक्स या डी अपघटन अभिक्रिया। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन बी हो जाएगा, ऑक्सीकरण अभिक्रिया। प्रश्न संख्या अंठानवे है, हीरा और ग्रेफाइट कार्बन के क्या है? हीरा और ग्रेफाइट कार्बन के क्या है? ऑप्शन है ए समावयी, बी समस्थानिक, सी बहुलक और डी अपरूप। तो समावयी उसे कहा जाता है जिनके रासायनिक सूत्र समान किंतु संरचना सूत्र भिन्न भिन्न हो, वे समावयी कहलाते हैं। तो ये तो नहीं होगा। ऑप्शन बी है समस्थानिक। तो समस्थानिक की परिभाषा है कि वे तत्व जिनकी परमाणु संख्याएं समान किंतु परमाणु द्रव्यमान भिन्न भिन्न होते हैं तो वे समस्थानिक कहलाते हैं। तो समस्थानिक भी नहीं होगा। ऑप्शन सी है बहुलक। बहुलक होता है कि जब किसी प्रकार के छोटे छोटे अणु संयुक्त होकर एक बड़े अणु का निर्माण करते हैं तो उसे हम बहुलक कहते हैं, पॉलीमर कहते हैं। और जो ऑप्शन डी है वो इसका सही जवाब होगा। तो ऑप्शन डी अपरूप। तो अपरूप उसे कहा जाता है कि एक ही पदार्थ तत्व या यौगिक का अलग अलग रूपों में पाए जाने को हम लोग अपरूप कहते हैं और यह घटना अपरूपता <clears throat> कहलाती है। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन डी हो जाएगा, अर्थात हीरा और ग्रेफाइट कार्बन के अपरूप हैं। प्रश्न संख्या निन्यानवे है, इस वीडियो का सेकेंड लास्ट प्रश्न है कि उस हाइड्रोकार्बन का नाम बताएं जिससे एथेनॉल बना है। उस हाइड्रोकार्बन का नाम बताएं जिससे एथेनॉल बना है। ऑप्शन है A ethane, B methane, C benzene और डी ब्यूटेन। तो एथेन का सूत्र होता है सी टू एच सिक्स रासायनिक सूत्र, मीथेन का होता है सी एच फोर, बेंजीन का होता है सी सिक्स एच सिक्स और ब्यूटेन ब्यूटेन का होता है C four H ten. Butane एक समावयी है जिसकी परिभाषा अभी मैं आपको बताया। तो इसका जो राइट आंसर होगा, सही जवाब होगा, वो ऑप्शन ए हो जाएगा, एथेन। एथेन वो हाइड्रोकार्बन है जिससे एथेनॉल बना है। तो एथेनॉल का रासायनिक सूत्र आप बता सकते हैं? तो चलिए मैं बताता हूँ। एथेनॉल का जो रासायनिक सूत्र होता है वो होता है C two H five O H, जिसको जिसका युक्ति सूत्र होता है C H three C H two O H, अर्थात जिसको हम लोग अल्कोहल भी कहते हैं। अर्थात सामान्य अल्कोहल अगर कहा जाए तो इसका मतलब हम उसे एथेनॉल की बात कर रहे हैं। एथेनॉल का जो साधारण नाम होता है वो इथाइल अल्कोहल होता है। <clears throat> प्रश्न संख्या सौ है, हंड्रेड, जो इस वीडियो का अंतिम प्रश्न है। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि चीनी का रासायनिक सूत्र क्या है। चीनी का रासायनिक सूत्र क्या है? ऑप्शन है A C H three C O O H, जिसको हम लोग एसेटिक अम्ल कहते हैं। ऑप्शन बी है C two H twelve O six, option C है C twelve H twenty two और ओ एलेवन, और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन सी हो जाएगा। चीनी का जो रासायनिक सूत्र होता है वो होता है C twelve H twenty two O eleven, अर्थात सी बारह एच बाईस और ओ ग्यारह, चीनी का रासायनिक सूत्र। काफ़ी इम्पोर्टेंट है।
तो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का वीडियो जो आधारित था सामान्य विज्ञान से संबंधित सौ most V V I objective questions और उनके आंसर पर, जो आगामी जो क्लास टेंथ और ट्वेल्थ का जो बोर्ड एग्ज़ाम है उसके परीक्षार्थियों के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। अर्थात और साथ ही जो किसी भी प्रतियोगी परीक्षा कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं उन विद्यार्थियों के लिए भी मोस्ट इम्पोर्टेंट वीडियो है। इस वीडियो से आपको लगभग दस नंबर पक्के हो जाएंगे आपकी जो भी एग्ज़ाम है। तो इस वीडियो को आप अंत तक देखें, साथ ही वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और यदि आपको कोई इसमें त्रुटि नज़र आती है तो आप कमेंट में बता सकते हैं, मैं उस त्रुटि को दूर करने की कोशिश करूंगा। तो फ्रेंड्स, यदि आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को दबा दें, जिससे जो भी मैं वीडियो बनाऊँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो thank you for listening and watching. और कमेंट में आप बताइए कि <clears throat> power alcohol के नाम से किसका उपयोग वाहनों में पेट्रोल के स्थान पर किया जाता है। पावर अल्कोहल के नाम से वाहनों के इंजनों में, मतलब वाहनों में पेट्रोल के स्थान पर उसका इस्तेमाल किया जाता है, उसका नाम बताएं। तो thank you for listening and watching.